मद्यप्रदेश की राजधानी भुपाल में कोरोना गाइडलाइन का सक्ती से पालन कराय जा रहा है वहीं अब मास्क नहीं लगाने वालो पर 200 रुपे का जुर्माना लगाय जाएगा जिला क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटी की बैठक में सर्वसम्मती के साथ इस बात का निर्णे लिया गया कमिटी की अधेक्षुता कर रहे भुपाल के प्रभारी मंतरी भुपेंदर सिंग ने कहा कि अब जनता को समझ जाना चाहिए कि कोरोना वापस आ चुका है मंतरी भुपेंदर सिंग ने कहा कि फिलहाल लॉकडाउन लगाने जैसी कोई स्थिती नहीं है और राजधानी में कोरोना के इलाज की परियाप्त इंतिजाम है फिलहाल स्कूलों को बंद करने की स्थिती भी नहीं है क्योंकि बच्चों का टीका करण अभियान चल रहा है तो जिला क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटे की बैठक कोरोना गाइडलाइन का सकती से पालन कराने के निर्देश मास्क नहीं लगाने वालों पर दो सो रूपे का जुर्माना तो जिला क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटे की बैठक कोरोना गाइडलाइन का सकती से पालन कराने के निर्देश दीए गये है साथी मास्क नहीं लगाने वालों पर 200 रुपे का जुर्माना भी लगाया जाएगा तो जिला क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटे की बैठक कोरोना गैडलाइन का सक्ती से पालन कराने की निर्देश दिये गए और मास्क नहीं लगाने वालों पर 200 रुपे का जुर्माना लगाए जाएगा तो जिला क्राइसिस मैनेजमेंट कमिटे की बैठक में कोरोना गाइडलाइन का सकती से पालन कराने के निर्देश दिये गए